दोस्तो जापान दुनिया का सबसे ज़्यादा अधनिक देश जिसके बारे में कहा जाता है कि ये देश फ्यूचर में जी रहा है लेकिन दोस्तो जापान के बारे में दुनिया जितना जानती है वह पूरा सच नहीं है जिया दोस्तो जापान में होने वाली कई अजीबो गरीब चीज़ नहीं कभी देखा होगा दोस्तो जैसा क्या आप जानते हैं जापान टकनीख की मामले में पूरी दुनिया से कहतना आगे है और जापान के लोग अपने बैलंस्ड लाइफ स्टाइल के लिए भी दुनिया भर में मशूर है लेकिन कई और भी ऐसी बातों हैं जो दुनिया से चुपी हुई है तो दोस्तो आज की इस वीडियो के लिए हो चाहिए तयार क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं जापान के कुछ डार्क साइट्स के बारे में तो वीडियो को पूरा जरूर देखेगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजेगा दोस्तो जापान का रुच कुल्चर नई नई तकनीक का इनोवेंशन और अदबुत नेचर लेंड्सकेप दुनिया भर में जाना जाता है साल 2020 में जापान की असाही वेवरेज कंपनी ने अपने पानी की बोतलों की बिकरी बढ़ाने के लिए अपनी सोडा बोटल्स के डिजाइन को काफी अट्राक्टव बना दिया आपको बता दे की असाही वेवरेज जापान में अपनी CPU यानी की काल्पनिक प्रोडक्ट्स के लिए जानी जाती है असाही वेवरेज ने अपनी CPU की बोतल्स पर एक इनोवेटिव और क्रेटिव लेवल्स लगाये थे जिस पर एनीमे का इस्तिमाल किया गया था जापान में असाही वेवरेजिज अपने दूद, दही और खटे ड्रिंक्स के लिए जाने जाते हैं साल 2020 में जापान के एनीमे क्रेज को एक नया रूप देते हुए असाही वेवरेजिज ने अपनी बॉटल्स के लेवल को स्कूल के बाद की बादचीत को इंटरस्टिंग तरीके से पेश किया था दोस्तो आपको बता दी कि जापान में एनीमे का बहुत क्रेज है उसी क्रेज को देखते हुए असाही ने ये क्दम उठाया था इससे हुआ ये कि स्कूल के जादातर बचे सीपीउ सोडा और सीपीउ पानी को पसंद करने लगे थे बोतल पर योर आफ़र स्कूल गोज इन मोशन जैसी स्लोगन भी चिपे हुए थे जो एन लेवल्स को और भी ज़्यादा अट्राक्टब बनाते हैं दोस्तों इमेजन कीजिए कि आप एक कैफे में चाय या काफी पीने गए कुछ दिर बाद आप कैफे से निकल जाते हैं और बहुत दूर आ जाते हैं तब ही आपको पता चले कि आप गलती से अपना वालिट या सेल फोन तो कैफे में ही बूल गए हैं आपको आपका सामान चार दिन के बाद ही मिल जाएगा हरान रहेगा ना ये कल्चर है जापान का जियां दोस्तों जापान में लोग अपना वॉलेट फोन या तक की लाप टॉप भी अपनी टेबल पर छोड़ कर बेखोब जा सकते हैं क्योंकि वज़ा क्राइम रेट बहुत कम है खासतोर से चोरी के मामले तो बहुत कम आतो हैं आपको बता दे कि जापान के लोग बहुत कुल्चरड हैं और उन्हें आज पास चाहे किसी भी कितनी भी महंगी चीज क्यों न पड़ी हो कोई भी उसे हाथ तक नहीं लगाता जब तक कि वो चीज उसकी नहीं हो क्यों है ना कमाल की बात नमब त्री नो स्टाफ इन रेस्टोरेंट्स दोस्तो जापान तक्नीक के मामले में दुनिया स्विक इतना आ आगए है इस बात का अंदाज आप इसी बात से लगा सकते हैं कि जापान में रेस्टोरेंट्स में कोई भी वेटर इनसान नहीं होता बलकि जातर रेस्टोरेंट्स में रोबोट या AI मशीन कहें इस्तेमाल किया जाता है जापान में फूड ओर्डर करने के लिए या तो रोबोट की स्क्रीन पर टच करके आप कर सकते हैं या फिर रेस्टोरेंट के आपने खुद के आपस भी हैं जिने इंस्टॉल कर आप अपना ओर्डर कर सकते हैं फूड डिलिवरी की बात करें तो कई रेस्टोरेंट्स में रोबोट फूड सर्फ करते हैं तो कई में मशीन्स दोस्तों जापान के रेस्टोरेंट्स का ये अनोखा तरीक आपको कैसा लगा कॉमेंट में बताएगा जरूर नमब फोर टूडी थीम्ड काफे दोस्तों काटून्स की दुनिया कितनी रंगीन होती है और हसी भी ये तो आप जानते हैं न ऐसी एक थीम्ड ये काफी शॉप टूडी कैफे के नाम से जाना जाता है इस कैफे को साल 2019 में खोला गया था और ये कैफे जाबान के सबसे ज़्यादा फेमस कैफेज में से एक है इस कैफे की हर एक छोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी चीज काटून की बनी है आपको अदादी कि दोस् सारा फरनीचर यहां तक की बरतन भी कार्टून की तरह दिखाई दिखाई दिते हैं और ऐसा लगता है कि सारा सामान ही नकली हो हला कि यहां रखा हर एक सामान असली है क्यों है ना मुझेदार नमबर फाइब मास्कॉट्स दोस्तो जापान में मैस्कॉट्स बहुत जादा फेमोस है ये एक ऐसा ट्रडिशन है जो स्वधियों से चला आ रहा है जापान के लोग इसे पसंद भी खूब करते है मैस्कॉट्स का मतलब होता है किसी भी वेक्ति का खुद को एक कार्टून कारेक्टर की पोशाक में ढाल लेना बच्चों को ये मैस्कॉट्स काफी जादा पसंद आते हैं मैस्कॉट्स बनने वाले लोग दूसरों का मनोरंजन करने के लिए पैसो लेते हैं ये एक तरह का पीश्रा भी है जापान में क्योंकि यहां मैस्कॉट्स की भारी मांग रहती है लेकिन इसके अलावा भी मैस्कॉट्स जापानी कल्चर में काफी इंपॉर्टन्ट रखते हैं जापान में फेमस ये मैस्कॉट्स मशू़ूर कारेक्टर्स की पोशाक में होते हैं जिनने यूरुचरा या काईव कारेक्टर के रूब में जाना जाता है। जापान में मशूर ये मैसकॉट्स जापान के इस्थानी खस्बों से लेकर यहां के अलग-अलग रीजन को भी रिप्रेजन्ट करते हैं। इन जापानी मैसकॉट्स में खास बात यहां कि ये काफी इनोवीटिव और क्रियेटिव होते हैं। दोस्तो जापान में एक मारियो गेमिंग थीम पार्ग है जिसका नाम सूपर नाइन्टेंड वोल्ड है। ये एक एंट्रोटेंवन प्लेस है जहां लोग अपने बच्चों के साथ बहुत वक्त बिताते हैं। यहां मारियो वीडियो गेम की तरह कई तरह के गेम्स हैं और तो और यहां के एक प्रिंसिस का कैसल भी है। इसके अलावा यहां लोग सूपर कॉइंस बंद भी कलेक्ट कर सकते हैं जैसा कि वीडियो गेम्स में होता है। दोस्तो सूपर नाइन्टेंडो वोल्ड अपने आप में कनुखा थीम्ड पार्ख है जहां हर चीज गेम के तरह रियर लगती है। दोस्तो जापान अपने रिच लाइप स्टाइल के लिए जाना जाता है और यहां के लोग काफी ज्यादा लगजरियस लाइफ जीते हैं। आख उड़ा आ गया है। यही बज़ा है कि जापान में ट्रिप देना सही नहीं समझा जाता। इसी की जगा किसी भी वेटर की सर्विस को खुशो कर उन्हें थैंक्यू कहा जाता है। दोस्तो जापान के टोक्यों में ट्रांस्पारिंट यानि श्रीसे के पब्लिक टॉलिट्स बनाएगा हैं। जो कि हर किसी के लिए बिलकुल फ्री तो यूज हैं। इन टॉलिट्स की दिवार श्रीसे की बनी हैं जिसके वज़े से टॉलिट के अंदर और बाहर सब कुछ दिखाए देता है। अब अगर आपके दिमाग में यह सवाल आ रहा है कि इन टॉलिक टॉलिट्स को लोग कैसे इस्तमाल करते हैं तो आपको उदा दे कि इन टॉलिट्स के दरवाजे जैसे ही बंद होते हैं टॉलिट के इन शीशो के दिवारों का रंग बदलने लग जाता है और इसके बाद ब वो घरीब बात हैं जो आपको सर्फ जापान में देखने को मिलेंगी इन में से कौन सी बात आपको सबसे इंट्रस्टिंग लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो को लाइक शेयर और चानल को सबस्क्राइब जरूर कर दीजगा दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो और वीडियो दिखाई दे रही हैं जिससे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें